नमस्कार, टॉपिक on demand में आपका स्वागत है। और आज का जो टॉपिक है वो है पोर्टफोलियो। और पोर्टफोलियो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अक्सर ये ऑप्शंस में आपको दिख जाता होगा तो हमें ये लगता है कि पोर्टफोलियो है क्या। तो सबसे बड़ी बात कि सतत व्यापक मूल्यांकन की एक तकनीक है। तो सतत व्यापक मूल्यांकन आप जानते हैं, लगातार और विस्तृत तौर पे, मतलब हर पक्षों का मूल्यांकन करना। इसकी कुछ खासियत होती हैं जो आपको जानना ज़रूरी है, जैसे आत्म आकलन, बच्चा स्वयं अपना आकलन करता है इसके द्वारा। इसमें घर, विद्यालय, समाज की उपलब्धियों का वर्णन किया जाता है। अब जैसे एक तरह से आपकी एक मान लीजिए जैसे डायरी बनाते हैं उस प्रकार से पोर्टफोलियो बनता है। पोर्टफोलियो में क्या होता है, विभिन्न क्षेत्रों की चीज़ों का आकलन उसमें करते हैं, मतलब आप मूल्यांकन करते हैं। इसके तीन पार्ट होते हैं, एक तो आपका प्रस्तुतिकरण हो गया, एक आपका पोर्टफोलियो चयन का हो गया, तीसरा आपका होता है मुख्य पोर्टफोलियो। तो यहाँ पे जो प्रस्तुतिकरण है उसका बीस परसेंट और जो आपका चयन है उसका पचास परसेंट और मुख्य पोर्टफोलियो में तीस परसेंट रखा जाता है। मुख्य पोर्टफोलियो में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कला व डिज़ाइन, सांप्रदायिक एवं उत्तरदायित्व, तो शैक्षिक व जीवन की योजना, कार्यशीलता का कौशल तीस घंटे, सूचना तकनीकी कौशल और व्यक्तिगत स्वास्थ्य पचास घंटे, इतनी चीज़ें यहाँ पे रखी जाती हैं। अच्छा, इसका क्या-क्या इसमें इसकी खास खासियत होती है अगर देखें तो त्रुटियों को आप हाईलाइट करते हैं जो आपकी गलती, मतलब इसमें अच्छी चीज़ें भी लिखते हैं, खराब, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव दोनों। तो यहाँ त्रुटियों को हाईलाइट किया जाता है, कार्यपत्र पर टिप्पणी की जाती है, मतलब कमेंट रहता है, फील्ड रिपोर्ट होती है, साक्षात्कार इंटरव्यू रहता है, प्रश्नावली होती है, मौखिक और जो आपकी चीज़ें होती हैं, ये सारी चीज़ें इसमें इन्वॉल्व होती हैं। ये बहुत ही एडवांस तरीका है बच्चों के मूल्यांकन का, उनका, उनकी, उनके उद्देश्यों की प्राप्ति के स्तर जानने का कि हाँ बालक कहाँ है और हमें क्या मॉडिफिकेशन करना है। तो एक तरह से आप इसको कह सकते हैं कि मूल्यांकन की एक तकनीकी है पोर्टफोलियो, और बहुत ही अच्छी तकनीकी है, एकदम एडवांस है और इसमें हर पक्षों को आ, का ध्यान रखा जाता है, अर्थात ये व्यापक रूप से मूल्यांकन करते हैं, लगातार और व्यापक रूप से। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका जानना कि पोर्टफोलियो क्या है। अगर आपके ऑप्शन में कहीं भी आएगा तो आप तुरंत क्वेश्चन देखिएगा कि उसमें क्या चीज़ें कहेंगे। अगर विस्तृत चीज़ें, व्यापक और सतत की बात करी जाए, आत्म आकलन की बात की जाए, <clears throat> उपलब्धियों के वर्णन की बात की जाए, विभिन्न पक्षों की बात की जाए, आपके जो विशेषताएं हैं और त्रुटियां दोनों की बात की जाए, तो आप याद रखिएगा कि उसका आंसर आपका पोर्टफोलियो ही होगा।